वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे।
YOUTUBE में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं।
Everyone, welcome to study for civil services. मैं हूं शशांक लखेरा। आज के इस वीडियो में हम जो है बात करेंगे पहाड़ियाज रिबेलियन के बारे में। देखो, अगर आप 1857 के पहले के रिवॉल्ट देखोगे ना तो आपको कई सारे रिवॉल्ट जो है देखने को मिलेंगे। आपने कई सारे रिवॉल्ट्स के बारे में पढ़ा होगा, मैंने कई सारे जो है वीडियोस बनाए हैं। वैसे ही आज जो है हम पहाड़िया विद्रोह के बारे में जो है बात करेंगे। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर आप हमारे पेड ग्रुप्स ज्वाइन करना चाहते हो तो आप इन नंबर्स पे जो है कॉल कर सकते हो। इसके साथ UPSC, BPSC, UPPSC, UP triple S C, EPFO, किसी भी एग्जाम की आप जो है प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे जो पेड ग्रुप्स हैं उनके थ्रू कर सकते हो। Prelims, mains, optional, answer writing, evaluation, test series, one stop destination है, सब चीज़ें जो है आपको एक ही जगह पे मिल जाएगी। इसके साथ साथ जो free telegram ग्रुप है हमारा study for civil services, आप इसको भी जो है ज्वाइन कर लीजिए। ना देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको यहाँ पे समझना होगा कि मेनली अगर आप 1857 के पहले के रिवॉल्ट देखोगे, ठीक है, 1857 के पहले के जो आप रिवॉल्ट देखोगे तो वो आपको जो है मेनली ये जो बंगाल वाला इलाका है ना उसके आसपास ही आपको देखने को मिलेंगे। उड़ीसा के कुछ एरियाज में, झारखंड का ये जो बंगाल का एरिया लगता था ना, मतलब बंगाल के पास जो बॉर्डर्स लगती थी, वहां आपको जो है इंपॉर्टेंट जो रेबेलियन है वो देखने को मिलेंगे। और भी जगह हुए हैं, लेकिन जो मेन रेवोल्यूशन है वो आपको इन्हीं के आसपास देखने को मिलेंगे। देखो होता क्या था उस समय जो है ना, मेनली जो कलकत्ता है वही जो है कैपिटल हुआ करती थी। मतलब अभी आप देखो तो कैपिटल दिल्ली है, लेकिन बहुत समय पहले तक जो कलकत्ता है वही जो है कैपिटल रही है। तो उसके आसपास जो रिवॉल्यूशन है वो आपको जो है बिल्कुल देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ दूसरा रीज़न ये भी है कि जब ब्रिटिशर्स आए उसके बाद उन्होंने जो बहुत सारे हिली रीजन्स हैं वहाँ पे जो है कब्जा करना शुरू कर दिया, कई लोगों की ज़मीन यहाँ पे ले ली, ज़मींदारी सिस्टम को लेके आए। तो ऐसा करते करते जो है कई सारे लोग यहाँ पे परेशान हो गए। तो मेनली इन्हीं एरियाज के पास, मतलब वेस्ट बंगाल के आसपास ही जो है आपको मेन रेवोल्यूशन देखने को मिलेगा। ना देखो, अब अगर हम इंपॉर्टेंट ट्राइबल मूवमेंट की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट आपको पहाड़िया रिवॉल्ट देखने को मिलेगा जो हुआ था झारखंड में। इसके बाद अगर हम चुआर अपराइजिंग की बात करें, इस पर भी जो है मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, ये आपको वेस्ट बंगाल और झारखंड के आसपास देखने को मिलेगा। फिर अगर हम बात करें कोल म्यूनिटी की, तो कोल जो म्यूटिनी है वो आपको छोटा नागपुर यानी झारखंड के पास देखने को मिलेगा। फिर अगर हम बात करें मुंडा अपराइजिंग, मुंडा देखो बिरसा मुंडा का नाम यहीं पे आता है, और मेनली अगर आप देखोगे तो झारखंड जो स्टेट बनाना वो बिरसा मुंडा की ही जो बर्थ एनिवर्सरी है उसी दिन जो है झारखंड अपना स्टेटहुड डे भी जो है सेलिब्रेट करता है। ना देखो, अब अगर हम बात करें पहाड़िया रिवॉल्ट की, तो ये 1778 में हुआ था। मेन रिवॉल्ट 1778 में हुआ। इसके पहले भी मतलब 1772 से जो है रिवॉल्ट यहाँ पे शुरू हो गए थे, लेकिन मेन जो अपराइजिंग है वो आपको 1778 में देखने को मिलेगी। और मेनली इसको लेट किया था राजा जगन्नाथ ने। और इसके बाद अगर आप देखोगे तो ब्रिटिशर्स ने पहले यहाँ पे अपना कैंपेन लॉन्च कर दिया था। इन्होंने पहाड़िया लोगों को बहुत बुरी तरह जो है मारना शुरू कर दिया, इनकी ज़मीन यहाँ पे हथियाना शुरू कर दी, कई सारे लोग यहाँ पे मारे गए। तो फाइनली जो पहाड़ियास लोग हैं, बहुत सारे जो पहाड़ियास ग्रुप हैं वो एक साथ यहाँ पे आ गए। राजा जगन्नाथ जो है यूनाइट करते हैं इन सबको। उसके बाद फाइनली ये लोग जो है अपना कैंपेन यहाँ पे लॉन्च करते हैं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में। ना अब अगर हम बात करें पहाड़ियास पीपल है कौन, आखिरकार हम जो पहाड़ियास की यहाँ पे बात कर रहे थे, पहाड़िया लोग हैं कौन और ये मेनली कहाँ पे जो है रहते हैं। देखो पहाड़ियाज जो है वो आपको हिली पीपल देखने को मिलेंगे, मतलब राजमहल हिल्स के आसपास वाला जो इलाका है उसके आस ही पास जो है ये सब लोग यहाँ पे रहते हैं, ठीक है। अब देखो पहाड़िया राजमहल हिल्स का जो एरिया है ना, अब आपको झारखंड स्टेट में देखने को मिलेगा। ये मैप में आपको दिखाऊंगा अभी कि मेनली किन डिस्ट्रिक्ट के जो लोग हैं वो आपको जो है पहाड़ियाज यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और देखो मेनली ये लोग जो है फॉरेस्ट के अंदर रहते थे, हिली एरियाज में यहाँ पे रहते थे। उसके बाद ये फार्मिंग में जो है एंगेज हो जाते हैं। फॉरेस्ट जो फूड है उस पर ये पूरे तरीके से यहाँ पे डिपेंड है। और इनका जो फॉरेस्ट है बेसिकली ये फॉरेस्ट में यहाँ पे रहते थे, तो इनका जो फॉरेस्ट है इसको दमीन एक को कहा जा, जाता था, ठीक है। तो बेसिकली देखो अगर आप मैप में देखोगे तो ये आपको झारखंड का मैप देखने को मिलेगा। और ये जो साहिबगंज, गोडा, ये पकूर, ये वाला जो एरिया है ना, यही जो एरियाज है वहाँ आपको जो पहाड़ियाज लोग हैं वो देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इन्हीं जगह पे जो है काफ़ी हिली एरियाज है ये, और बहुत सारे जो ट्राइब्स लोग हैं वो यहाँ पे रहते हैं, घने जंगल्स हैं, वो सब लोग जो है यहाँ पे रहते हैं। नाउ देखो अब अगर हम बात करें दमिन एको की, तो बेसिकली ये है क्या, तो दमिन एको जो है एक पर्शियन वर्ड है, पर्शियन वर्ड जिसका मतलब होता है स्क्रिट्स ऑफ हिल्स। दमीन को जो है एक बहुत ही हिली एरिया को कहा जाता है, जो कि आपको झारखंड में देखने को मिलेगा, और मेनली ये जो है राजमहल में, ठीक है। तो बेसिकली दमीन को क्या है, तो पर्शियन वर्ड है। कई बार जो एग्जाम में यहाँ पे ये भी पूछा जाता है कि दमीन ए को किससे एसोसिएटेड है, तो बेसिकली ये जो है पहाड़िया जो रिवॉल्ट्स है उससे जो है एसोसिएटेड है। ना देखो अब अगर हम बात करें तो क्या ब्रिटिशर्स के पहले जब मुगल्स का शासन था तब क्या मुगल्स अंदर नहीं घुसते थे? देखो होता यहाँ पे ये था कि जब ब्रिटिशर्स के पहले मुगल रूल था इस एरियाज में, तो मुगल्स जो है उतना अंदर जाते नहीं थे, मतलब पहाड़ियाज जो है काफी अंदर यहाँ पे रहते थे, लेकिन मुगल्स जो है उतना अंदर जाते नहीं थे, ये बाहर ही बाहर जो है टैक्स यहाँ पे कलेक्ट करते थे, उतना इंटीरियर पे जो है ये लोग कभी नहीं गए। फॉरेस्ट पे जो है मुगल्स को ज्यादा इंटरेस्ट था नहीं। वहीं अगर हम बात करें ब्रिटिशर्स की, तो ब्रिटिशर्स जो है काफी हद तक फॉरेस्ट में इंटरेस्टेड थे, इनको जो है चाहिए था क्या, पैसा और जमीन। तो बेसिकली ये जो है फॉरेस्ट के थ्रू ही यहाँ पे बहुत सारा पैसा जो है कमा लेते थे। तो ब्रिटिशर्स के पहले जो है एक वर्चुअल इंडिपेंडेंस जो है ये अपना, अ, जो है, अ, एक इंडिपेंडेंस जो है पहाड़िया टाइप का आपको देखने को मिलेगा। मतलब ये फुली इंडिपेंडेंट लोग थे, ये किसी पे डिपेंडेंट नहीं थे, इनके ऊपर किसी भी तरीके का कोई प्रेशर नहीं था, कोई भी दबाव नहीं था। कई हजारों सालों से ये जो हिल्स के एरियाज है ना वहां ये रहते आते हैं। लेकिन जब यहाँ पे फाइनली ब्रिटिशर्स का इन्वेजन हो जाता है, ब्रिटिशर्स यहाँ पे आ जाते हैं, तब इनकी इंडिपेंडेंस जो है धीरे-धीरे यहाँ पे खत्म होने लगती है। जब इनकी इंडिपेंडेंस यहाँ पे खत्म होती है तो इनको जो है काफी ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। अब वो प्रॉब्लम कैसी थी, पहला तो यहाँ पे जमींदार थे, जमींदार लोग बहुत बड़े लेवल पे जो है टैक्स वसूलते थे। दूसरा, इनकी जमीन को हथिया रहे थे, इनकी जो जमीन पे ये खेती करते थे, जो जमीन उन्होंने बनाई हुई थी वो अब इनके पास नहीं थी, पूरी तरीके से जमीन जो है ब्रिटिशर्स यहाँ पे इनकी कब्जाने लगे थे। अब देखो अगर आप पहाड़िया ट्राइब्स में देखोगे तो आपको तीन मेन पहाड़िया ट्राइब्स जो है देखने को मिलेंगी। एक है सौरिया पहाड़िया, फिर है कुमारबाग पहाड़ियास, फिर है माल पहाड़ियास। तो ये तीन ट्राइब्स जो है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछी जाती हैं। और ये सब जो है राजमहल हिल्स के आसपास का जो एरिया है वहीं जो है ये निवास करते थे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये था कि ये इतने अंदर रहते थे ना हिल्स के, मतलब जंगलों के इतने अंदर रहते थे कि इनको ट्रेस करना जो है बहुत ज्यादा यहाँ पे मुश्किल था, तो इनको जो है लोग यहाँ पे ट्रेस भी नहीं कर पाते थे।
अब देखो होता क्या कि जब ब्रिटिशर्स फाइनली जो है अराइव होते हैं इस एरियाज में, तो ब्रिटिशर्स जो है कंटिन्यूसली क्या करते हैं, पहाड़ियाज पीपल को दबाने की कोशिश करते हैं पूरे तरीके से। पहाड़ियाज की जैसे जैसे जमीन यहाँ पे जाने लगती है ना, तो वो सब लोग इकट्ठे यहाँ पे हो जाते हैं। इकट्ठे होने के बाद ये लोग बहुत ही बड़े लेवल पे जो है रिवॉल्ट क्रिएट करते हैं। कई बार जो है यहाँ पे रिवॉल्ट की शुरुआत हुई 1772 से जो है आपको रिवॉल्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसके बाद भी कई सारे जो है रिवॉल्ट हुए। तो ब्रिटिशर्स कंटिन्यूसली यहाँ पे क्या कोशिश करते हैं कि पहाड़ियाज पीपल को हम जो है किसी भी तरीके से यहाँ पे दबा लें, इनकी जमीन जो है हथिया लें। लेकिन पहाड़िया लोग जो है वो अपनी जो राइट्स हैं उसके लिए यहाँ पे लड़ते हैं, अपनी जमीन के लिए जो है पूरे तरीके से यहाँ पे लड़ते हैं। अब देखो पहाड़िया जो है ना, ये क्या करते हैं, अपने सेटलमेंट्स जो हैं उनको यहाँ पे कब्जाना शुरू करते हैं। मतलब पहाड़िया क्या करते हैं, जो ब्रिटिशर्स के सेटलमेंट्स हैं उनको यहाँ पे कब्जाना शुरू कर देते हैं, उन पे जो है रेड करना शुरू कर देते हैं। 1770s में ब्रिटिशर्स क्या करते हैं, कैंपेन जो है यहाँ पे लॉन्च कर देते हैं। मतलब किस तरीके का कैंपेन था, जो पहाड़िया लोग हैं ना उनको मारने का कैंपेन था। मतलब जो भी पहाड़िया मिले उसको यहाँ पे मार दो। तो कई सारे जो कैंपेन से ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे लॉन्च करे, जिसके थ्रू ये लोग पहाड़िया लोगों को जो है यहाँ पे मारने लगे। अब जब पहाड़िया लोग यहाँ पे मरने लगे तो ये लोग जो है बाकी लोग वो यहाँ पे डर गए कि भाई ये लोग जो है पूरे तरीके से हमको यहाँ पे खत्म कर देंगे। तो इन्होंने जो है अपना रिवॉल्ट यहाँ पे शुरू किया। देखो मेन जो रिवॉल्ट है वो आपको 1778 में देखने को मिलेगा। 1778 में राजा जगन्नाथ जो है ये काफी इंपॉर्टेंट लीडर रहे, इन्होंने इस पूरे मूवमेंट को जो है लीड किया। 1780s में ब्रिटिश क्या करते हैं, यहाँ पे पैसिफिकेशन जो स्ट्रेटजी है वो यहाँ पे लेके आते हैं। तो पहाड़िया के जो लीडर्स हैं उनको यहाँ पे एनुअल अलाउंस जो है दे दिया जाता है, ताकि ये जो है यहाँ पे पैसा मिल जाए इनको और ये लोग क्या कर पाए, ट्रुप्स के तरीके से जो है प्रॉपर यहाँ पे बिहेव कर पाए। तो बेसिकली देखो वो यहाँ पे ये रहा है कि पहाड़िया जो है अब यहाँ पे रिवोल्ट तो कर रहे हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स भी जो है अपनी पॉलिसीज यहाँ पे लेके आ जाते हैं, बहुत सारे लोगों को यहाँ पे पैसे देते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है कि कई जो रिवोल्ट्स है वो यहाँ पे दब जाते हैं। लेकिन पहाड़िया लोग जो है हमेशा ही यहाँ पे रिवोल्ट करते हुए आपको नजर आएंगे, क्योंकि वो बिल्कुल जो है झुकते नहीं है ब्रिटिशर्स के सामने। और मेन लीडर आपको जो है राजा जगन्नाथ पहाड़िया विद्रोह में जो है देखने को मिलेंगे। तो ये था pahariya rebellion, और उम्मीद करता हूं कि आपको जो है इस वीडियो में, इस लेक्चर में काफी कुछ जो है पहाड़िया विद्रोह के बारे में जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।